Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to another video lecture on the topic of nutrition and digestion in small intestine from the book of Sargodha Board, first year, part 1, uh, chapter 12, Nutrition. इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि small intestine के अंदर सबसे पहले तो Digestion होती कैसे है, फिर Absorption कैसे होती है। At the end of lecture हम इससे एसोसिएटेड कुछ डिजीज़ भी डिस्कस करने वाले हैं कि उन डिजीज़ का इनके साथ, इन कंडीशंस के साथ क्या लिंक होता है and how to prevent those situations. So we will move toward our lecture's main point, small intestine. जहाँ तक बात है small intestine की, सो small intestine के थ्री पार्ट्स होते हैं, एक को ड्यूडिनम, एक को जेजुनम और एक को इलियम का नाम दिया जाता है। Duodenum is the very first part जो कि 20 टू 25 सेंटीमीटर लॉन्ग होती है। इसके बाद जेजुनम और फिर उसके बाद थर्ड पॉइंट पे इलियम आती है। जैसे ही काइम जो है वो ड्यूडिनम में आता है, यानी स्टमक से पाइलोरिक स्फिंक्टर से गुजर के वो ड्यूडिनम के अंदर आता है, उसकी एसिडिटी जो होती है एसिडिक सेक्रीशंस की वजह से जो है पेंक्रियाज, लिवर और ड्यूडिनल सेल्स अपनी सेक्रीशंस देना शुरू कर देते हैं। बेसिकली जो हेपेटिक और पेंक्रियाटिक सेक्रीशंस होती हैं ये हार्मोन सेक्रेटिन की वजह से रिलीज़ होती हैं। ये secretin hormone intestinal mucosa release करता है। कहाँ से? पाइलोरिक रीजन ऑफ स्टमक से, जो कि डायरेक्टली चला जाता है ड्यूडिनम में। वहाँ जाकर काइम जो कि अभी एंटर हुआ था उसकी एसिडिटी को कम कर देगा, साथ ही साथ पेंक्रियाज और लिवर को जो है ना ये स्टिमुलेट करता है कि वो अपनी गैस्ट्रिक जो सेक्रीशंस हैं यानी पेंक्रियाटिक सेक्रीशंस हैं या बाइल की सेक्रीशन है वो प्रोड्यूस करना शुरू कर दें। इसके साथ ही ये गैस्ट्रिन हार्मोन कोई जो सेक्रीशन है उसको इनहिबिट कर देगा ताकि गैस्ट्रिन हार्मोन मज़ीद प्रोड्यूस ना हो, क्योंकि स्टमक अब एम्प्टी हो चुका है तो स्टमक को रेस्ट करना चाहिए, वो वर्किंग ना करे। So all that working is shift toward the small intestine. Pancreas की जहाँ तक बात है, ये एक लार्जेस्ट ग्लैंड है जिसके एक्सोक्राइन रोल भी होते हैं और एंडोक्राइन रोल भी हैं। यहाँ पे हमने एक्सोक्राइन यानी कि Digestion के हवाले से डिस्कस करना है। तो ये पेंक्रियाटिक जूस रिलीज़ करता है जो पेंक्रियाटिक डक्ट से होता हुआ ड्यूडेनम के अंदर आ जाता है और इसके अंदर बेसिकली मल्टीपल एंजाइम्स होते हैं जो कि तमाम इंपॉर्टेंट फूड के कंपोनेंट जैसे कार्बोहाइड्रेट, फैट्स हैं या प्रोटीन्स हैं, इनको डाइजेस्ट भी करता है। कार्बोहाइड्रेट की जो Digestion होती है ये जो एंजाइम्स हैं उनकी मदद से होती है, जिसमें कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एमाइलेज एंजाइम है अमाइलोप्सिन। अगर आपको याद हो तो हमने जब डिस्कस किया था ओरल कैविटी का लेक्चर, तो तब मैंने आपको बताया था कि सलाइवा का जो एमाइलेज है उसका नाम था पेटाइलिन और पेंक्रियास का जो एमाइलेज है उसका नाम क्या है, अमाइलोप्सिन।
सो ये आपने याद रखना है कि एमाइलोसिम जो है वो पेंक्रियास का एंजाइम है जो स्टार्च को डाइजेस्ट कर देता है माल्टोज के अंदर। इसके अलावा फ़ैट्स की डाइजेशन के लिए लाइपेज एंजाइम मौजूद है जो फ़ैट्स की डाइजेशन करता है। और अगर हम बात करते हैं फर्दर तो ये फ़ैट्स को ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स में कन्वर्ट कर देता है। बिल्कुल पेप्सिन की तरह ट्रिप्सिन एक ऐसा एंजाइम है जो कि इनएक्टिव फॉर्म में ट्रिप्सिनोजन की फॉर्म में एक्टिव होगा, सॉरी ट्रिप्सिनोजन की फॉर्म में ये रिलीज़ होगा, फिर एंटीरोकाइनेज एंजाइम इसको एक्टिव करके जो है वो ट्रिप्सिन में कन्वर्ट कर देगा। ट्रिप्सिन जो होता है ये ब्रेक डाउन करता है किस किस, किस चीज़ की, प्रोटीन्स और पेप्टाइड्स की। अच्छा, आपने ये चीज़ भी याद रखनी है कि स्टमक के अंदर जो प्रोटीन की डाइजेशन के लिए एंजाइम था वो पेप्सिन था, उसकी इनएक्टिव फॉर्म पेप्सिनोजिन थी। पेप्सिनोजिन जब रिलीज़ होता है वो एच सी एल से कांटेक्ट में आके पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है और पेप्सिन प्रोटीन की डाइजेशन करता है। ये काम हो रहा था स्टमक के अंदर। यहाँ इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है कि ट्रिप्सिनोजिन एंजाइम जब रिलीज़ होता है सो ये ट्रिप्सिनोजिन एंजाइम जो कि पेंक्रियाटिक जूस में था ये एंटीरोकाइनेज एंजाइम के साथ रिएक्ट करता है और ये ट्रिप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। ये ट्रिप्सिन प्रोटीन की डाइजेशन करके उनके पेप्टोन्स पॉलीपेप्टाइड्स में कन्वर्ट कर देती है। इसके अलावा पेंक्रियाटिक जूस में बाइकार्बोनेट आइंस होते हैं जो कि न्यूट्रलाइज कर देते हैं इस काइम को और एक बेसिक इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं ताकि वो आसानी से पेंक्रियाज के एंजाइम वहाँ पे काम कर सकें, क्योंकि अगर एसिडिक कंडीशन रहेगी तो पेंक्रियाज तो काम नहीं कर सकेगा, यानी उसकी वर्किंग नहीं हो सकेगी। इस तरह से बहुत ज़रूरी होता है कि यहाँ एल्कलाइन सिचुएशन क्रिएट की जाए। अगर हम लिवर की बात करते हैं तो लिवर बाइल को रिलीज़ करता है जो कि एक टेम्परेरी स्टोर्ड टेम्परेरीली जो स्टोर्ड होता है गाल ब्लैडर के अंदर और फिर इसको रिलीज़ कर दिया जाता है ड्यूडेनम के अंदर, यानी कि बाइल डक्ट के अंदर। बाइल जो है ये क्या चीज़ होती है? Bile basically green watery secretion होती है जिसके अंदर कोई एंजाइम नहीं होता। इसका कलर ग्रीन तो अपनी पिगमेंट्स की वजह से होता है। जब हीमोग्लोबिन की ब्रेक डाउन होती है तो उसमें बाइल वर्डिन पिगमेंट होती है और इस बाइल वर्डिन पिगमेंट की वजह से कलर जो होता है बाइल का वो ग्रीन हो जाता है। बाइल में इसके अलावा बाइल सॉल्ट होते हैं जो फैट्स के ऊपर काम करते हैं, उनको इमल्सिफाई यानी प्रॉपरली डाइजेस्ट कर देते हैं, उनको स्मॉल ग्लोब्यूल्स में कन्वर्ट कर देते हैं और फिर इनको ईज़िली जो है ना water soluble lipase further digest कर देते हैं। ठीक है, अगर बाइल जो है वो गाल ब्लैडर से रिलीज़ ना हो, गाल ब्लैडर में ही स्टोर होते रहे, ब्लड में एंटर ना हो, तो फिर जॉन्डिस हो जाती है, जिसको आप पीलिया का नाम देते हैं, यानी ये बुखार की कंडीशन है, आंखें पीली हो जाती हैं, तो थोड़ी सी यरकान वाली सिचुएशन हो जाती है। आपने अक्सर सुना होगा कि जिन पेशेंट्स को यरकान हो जाता है या जॉन्डिस हो जाता है उनका लिवर डैमेज हो जाता है, इसी वजह से क्योंकि बाइल ने रिलीज़ होना था लेकिन वो अंदर ही एक्यूमुलेट हो रही है, सो ये जॉन्डिस की कंडीशन इस वजह से होती है। कोलेस्ट्रॉल जो होता है ये सेक्रेट होता है लिवर की वजह से।
जो प्रेसिपिटेट हो जाता है फिर गाल स्टोन गाल ब्लैडर में और ये गाल स्टोन क्रिएट करता है, जो कि ब्लॉकेज कर देता है बाइल को, तो वो रिलीज़ ही नहीं हो पाती। लिवर बेसिकली कन्वर्ट करता है टॉक्सिक सब्सटेंसेस लाइक अमोनिया को into waste for product amino acid metabolism करके लेस टॉक्सिक कंपाउंड यूरिया के अंदर, और यूरिया फिर इसको भेजा जाता है टुवर्ड्स किडनी, जहाँ पे ये यूरिन का पार्ट बन जाता है, ठीक है, जो बॉडी से रिलीज़ किया जाता है। लिवर की हम कहते हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि लिवर इतना सॉफ्ट होता है, ठीक है, कि ये लार्ज है, फिक्स पोजीशन में होता है, लेकिन फ्रेजाइल यानी बहुत वीक होता है। अगर लिब रिब्स जो हैं इसको प्रोटेक्ट ना करती तो ये तो बहुत आसानी से डैमेज हो सकता था। ये लेकरेट भी हो सकता है, यानी रप्चर भी हो सकता है। लिवर लेकरेशन की वजह से रप्चर हो सकता है अगर बहुत ज़्यादा इंटरनल ब्लीडिंग हो जाए या चेस्ट रीजन के ऊपर कोई जो है ना चीज़, हम कहते हैं कि आप यूँ कह सकते हैं कि कोई एक्सीडेंट की सिचुएशन में चेस्ट डैमेज हो जाए तो फिर अंदर के ऑर्गन यानी लिवर और स्पेशली हार्ट डैमेज हो सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है डैमेज कुछ हेपेटाइटिस की कंडीशन में भी होता है, अल्कोहल की वजह से भी होता है। तो ये इस किस्म का येलो बॉक्स है। ये येलो बॉक्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप रीड आउट ज़रूर कर लें क्योंकि इससे रिलेटेड है, सो आपको आसानी होगी प्रोसेस को समझने में। इसके अलावा जो नेक्स्ट पार्ट है small intestine का, पहले हमने ड्यूडिनम डिस्कस किया, फिर क्योंकि उसी के अंदर जो है पेंक्रियाज और लिवर की सक्रीशन आ रही थी, that's why हमने ये दोनों चीज़ों उसके साथ डिस्कस की हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा जेजुनम का है, जो कि सेकंड पोर्शन है small intestine का आफ्टर ड्यूडिनम। ये 2.4 मीटर इन लेंथ होती है और टू फिफ्थ यानी तकरीबन जो है आधा हिस्सा जो है वो जेजुनम का होता है। और इसके बाद इलियम आ जाती है। फूड जो वहाँ से ड्यूडिनम से बच जाता है, डाइजेस्ट नहीं हो पाता, अनडाइजेस्टेड रह जाता है, वो यहाँ आके कम्प्लीटली डाइजेस्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे भी काफ़ी एंजाइम्स होती हैं। फॉर एग्जांपल अमीनोपेप्टाइडेज है जो कि पॉलीपेप्टाइड की Digestion करके इसको डाईपेप्टाइड्स में कन्वर्ट कर देता है। रिप्सिन एंजाइम है जो कि डाईपेप्टाइड्स की Digestion करके उन्हें अमीनो एसिड में कन्वर्ट कर देता है। लाइपेज है जो कि फ़ैट्स की Digestion करके इसको फैटी एसिड या ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करता है। और माल्टेज है जो कि माल्टोज की Digestion करके इसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। एंड लास्ट पर लैक्टेज है जो कि लैक्टोज की Digestion करके इसको ग्लूकोज और गैलेक्टोज में कन्वर्ट करता है। अब जिजुनम तक जो है सारी जो Digestion होती है फूड की वो कंप्लीट हो चुकी होती है और इसके बाद क्या होता है कि Absorption होनी है। सो Absorption ileum के अंदर होती है। Absorption of food small intestine की इलियम वाले पोर्शन के अंदर होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है, हम इसी को डिस्कस करने वाले हैं आगे। सो इलियम की जहाँ तक बात होती है तो ये आपको जो स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है ये इलियम का स्ट्रक्चर है, ठीक है। यहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस हैं जिनको हम विलाई का नाम देती हैं। पहले हम ऊपर से रीड आउट कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, फिर नीचे से डायग्राम को भी रिपीट कर लेंगे। सो होता ये है कि इसके अंदर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस हैं जिनको हम विलाई का नाम देते हैं, जो आपको ये स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं। ये बेसिकली क्या है, ये सारी जो हैं ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस जो हैं इनको हम नाम दे रहे हैं कि ये विलाई का स्ट्रक्चर है। विलाई के अंदर और ज़्यादा जो है ब्रांचिंग है और ज़्यादा वो सुपर ब्रांच स्ट्रक्चर है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से इसमें सिलेंड्रिकल प्रोसेसेस नज़र आते हैं जिसको हम माइक्रोविलाई कहते हैं। सो जो टोटल एरिया फॉर Absorption होगा वो इनक्रेडिबली लार्ज हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लार्ज हो जाएगा। सो सिंपल शुगर्स की अगर हम बात करें, अमीनो एसिड्स हैं, तो ये सिंपल डिफ्यूजन से ही, एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऑफ ब्लड से ही यहाँ पे एब्जॉर्ब हो जाते हैं कैपिलरीज नेटवर्क के अंदर। और कुछ इंपॉर्टेंट फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल जो होती हैं ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं इधर ही, यानी ये वहाँ से एंटर हो जाएगा ब्लड स्ट्रीम में और यहाँ इस नेटवर्क के अंदर आके एब्जॉर्ब हो जाएंगे। लेकिन जो लार्ज पोर्शन होती हैं वो क्या करते हैं, जो लार्ज पोर्शन होती हैं लाइक फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल हो गया, तो ये सबसे पहले तो एपिथेलियल सेल ऑफ विलाई के अंदर एंटर होता है, फिर उसके बाद ये कंबाइन करता है फ़ैट के साथ, तो ये छोटा सा फ़ैट ड्रॉपलेट बनता है जो एंटर हो जाता है लैक्टल के अंदर। फिर वहाँ पे जाके लैक्टल के अंदर जाके अगर ये प्रोटीन के साथ कंबाइन करेगा तो लिपोप्रोटीन ड्रॉपलेट बनेगा, और ये लिपोप्रोटीन ड्रॉपलेट फिर ब्लड स्ट्रीम से होता हुआ थोरेसिक लिम्फ डक्ट के अंदर चला जाएगा, वहाँ से दोबारा ये ब्लड क्या पार्ट बन जाएगा और ब्लड को रिटर्न कर दिया जाएगा। और वहाँ से ब्लड से होता हुआ ये लिवर में जाके स्टोर हो जाएगा या फिर अंडर the skin जो है इसको स्टोर कर दिया जाएगा एडिपोज टिश्यूज़ में। अब हम इसी चीज़ को यहाँ से रिपीट कर लेते हैं जो हमने ऊपर पढ़ी है। हमने ये कहा है कि बेसिकली ये ल्यूमेन का पोर्शन था, ठीक है। ल्यूमेन में ये आपको ब्लड कैपिलरीज भी साथ में नज़र आ रही हैं ये यहाँ पे। सो इस रीजन में क्या होता है कि अगर जो स्मॉल अमीनो एसिड हैं, शुगर्स वगैरह हैं, वो तो डायरेक्टली यहाँ से इन ब्लड वेसल्स के अंदर चली जाती हैं, लेकिन क्या होता है कि फ़ैट ड्रॉपलेट्स यहाँ तक आती हैं, ठीक है। इस माइक्रोविलाई का ये जो आपको एक सेल नज़र आ रहा है, ये एक छोटा सा ब्लॉक्ड सेल है, ठीक है। यहाँ पे एंटर होता है ये ब्रश बॉर्डर से गुजर के, ठीक है। ये उन्होंने जूम करके बताया हुआ है कि उसके अंदर ये जो एपिथेलियल सेल एंटर हो जाएगा। यहाँ पर लेट से कि वो आ गया ड्रॉपलेट फैट का, यहाँ पे प्रोटीन के साथ कंबाइन करके वो लिपोप्रोटीन बन जाएगा। और लिपोप्रोटीन अगर आप देखें सो ये जो लिपोप्रोटीन जब बनेगा तो ये लिपोप्रोटीन जब इस स्ट्रीम के अंदर एंटर होगी, ये जो आपको दरमियान में ये एक नज़र आ रही है फिंगर लाइक चीज़ जिसके सराउंडिंग में ब्लड वेसल्स हैं, तो इसको हम नाम दे रहे हैं कि ये क्या है, लैक्टल। यानी ये पूरा जो आपको सेंटर में नज़र आ रहा है इसको हम लैक्टल कह रहे हैं, जिसको सराउंड किया है ब्लड वेसल ने। यानी कि फ़ैट ग्लोब्यूल माइक्रोविलाई की तरफ आएगा, यहाँ से गुजर के इसके एपिथेलियल सेल में चला जाएगा, यहाँ लिपोप्रोटीन बनेगा, लिपोप्रोटीन इस लैक्टल का पार्ट बन जाएगी और ये लैक्टल आपके small intestine से मूव करती हुई ये वेसल जो है थोरेसिक रीजन तक पहुंचेगी और थोरेसिक यानी जो आपका चेस्ट रीजन है वहाँ पर थोरेसिक लिम्फ डक्ट में से गुजार के ये ब्लड के अंदर इसको वापस दे देगी। जैसे ही ये ड्रॉपलेट सारे ब्लड में जाएंगे, ब्लड के लिवर के अंदर या तो स्टोर हो जाएंगे या फिर अंडर द स्किन जो एडिपोज टिश्यूज़ हमने पढ़े थे उनके अंदर स्टोर हो जाते हैं। सो ये दो तरह की कंडीशंस हैं Absorption के लिए। अब जितना भी ये जो इंटेस्टाइन के कंटेंट है एलिमेंट्री कैनाल से गुजरा, ये सारी नॉर्मल पेरिस्टाल्टिक एक्टिविटी होती है और एट द एंड यहाँ पे इलियोकोलिक स्फिंक्टर होता है और जो small intestine से जो काइम होता है ये और ही ज़्यादा डाइजेस्ट होकर बिल्कुल वाटर बन के आगे लार्ज इंटेस्टाइन की तरफ चला जाता है। यहाँ पे एक छोटा सा येलो बॉक्स उन्होंने बताया, this is just for reading, कि जो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको जैसे ही वो मिल्क की इनटेक करते हैं यानी दूध पीते हैं तो उनको तो गैस या तो गैस हो जाती है या वॉमिटिंग होना शुरू हो जाती है। ये क्यों होता है? इसका रीज़न ये है उनके पेट में दर्द इस वजह से होता है या वॉमिटिंग, क्योंकि उनमें लैक्टोज़ का जो एंजाइम है ये नहीं होता, तो उनको हम कहते हैं कि ये लैक्टोज़ को डाइजेस्ट नहीं कर सकते, यानी मिल्क शुगर लैक्टोज़ को ये डाइजेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि इनमें लैक्टोज़ इंटॉलरेंस है यानी एंजाइम एबसेंट है और बाकायदा Digestion नहीं हो पाती है, तो उन लोगों को ये प्रॉब्लम होती है। बेसिकली जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं वो कॉन्स्टेंटली शेड होते रहते हैं इंटेस्टाइन के अंदर, इनको न्यू सेल्स के साथ जो है रिप्लेस किया जाता है ताकि ये प्रोसेस जो है Digestion का कंप्लीट होता रहे। That was about the small intestine और इसके जो रिलेटेड हमारे अब शॉर्ट क्वेश्चन है उनको हम देख लेते हैं। यहाँ से आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है, that is very very important. ये लॉन्ग क्वेश्चन क्या होता है, that is about write a detail note about the absorption of food in the small intestine. ठीक है, so absorption of food in small intestine यहाँ से आप स्टार्ट करेंगे और हेडिंग्स बनाते हुए बिल्कुल सीक्वेंस में आपने ये सारे के सारा टॉपिक कंप्लीट करना है। साथ में आपने ये दोनों डायग्राम ज़रूर प्रैक्टिस करनी है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, सॉरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। और इस Digestion के टॉपिक में से जो आपको लॉन्ग क्वेश्चन आता है वो सिर्फ इसी small intestine का आता है, इसी ileum वाले पोर्शन का। सो आपने इसको ज़रूर प्रैक्टिस करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं क्वेश्चन अगेन रिपीट कर देती हूँ, how food is absorbed in small intestine. ठीक है, सो इस तरह से आपने ये ज़रूर Absorption वाला पोर्शन लिखना है। या ये भी क्वेश्चन आ सकता है long question, how food is digested in small intestine. तो फिर आपने ड्यूडेनम्स यहाँ से स्टार्ट से बिल्कुल लेकर और ये जेजुनम तक आपने मेंशन करना है। ये सारा Digestion का लॉन्ग क्वेश्चन है और Absorption का भी लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होके और एंडिंग तक जाता है। ये दो लॉन्ग क्वेश्चन जहाँ पर आपको मेंशन किए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक और शॉर्ट क्वेश्चन आपको आता है, that is about give the role of pancreas in intestine in digestion of food. ठीक है, तो फिर आपने पैंक्रियाज के सेक्रीशन और यहाँ तक इसको लिखना होगा स्टार्ट से लेकर। इसके अलावा यहाँ से एक और क्वेश्चन भी आ सकता है, what is pepsinogen enzyme, how it is activated. तो फिर आपने सारा लिखना है कि पेप्सिनोजन इन जो है ना वो पैंक्रियाटिक जूस के अंदर मौजूद होता है, वो ड्यूडेनम के अंदर रिलीज़ किया जाता है, तो यहाँ पर एंजाइम एंटीरोकाइनेज उसको एक्टिव कर देता है और वो कन्वर्ट हो जाता है ट्रिप्सिन के अंदर, और फिर आपने ये सारा मेंशन करना है। ठीक है, फिर उसके बाद एक शॉर्ट क्वेश्चन आपको आ सकता है, give the role of liver in digestion. तो फिर आपने ये वाला जो पार्ट है ये लाजमी इसके अंदर लिख देना है, ठीक है। या यूँ भी आ सकता है what are gall stones, तो फिर आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका आंसर लिख देना है। तो इस तरह से आपको एसोसिएटेड शॉर्ट क्वेश्चन जो है यहाँ से मिल जाएंगे, जो आपको एनुअल में बहुत हेल्प करेंगे। अब हमने इससे रिलेटेड डिज़ीज़ पढ़नी है। हमारे पास दो ही तरह के डिज़ीज़ हैं जो बेसिकली इन चीज़ों से रिलेटेड हैं। एक है एनोरेक्सा नर्वोसा और एक है बुलिमिया नर्वोसा। नर्वोसा से मैं आपको एक पहले थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं कि ये दोनों डिज़ीज़ रिलेटेड हैं नर्वस सिस्टम से, और यानी ये बेसिकली ऐसे लोग होते हैं जो कि खाना खाना पसंद नहीं करते या खाना खाते हैं तो वो कहते हैं कि अब हमने बहुत खा लिया है, तो फिर वो ख़ुद ही वॉमिटिंग कर देते हैं। तो ये बेसिकली एक मेंटल इलनेस है कि इन लोगों को एक डर सा लगा रहता है कि कहीं हमें कोई बीमारी ना हो जाए ओवर ईटिंग से। सो ये दोनों कंडीशंस अब हमने वन बाय वन डिस्कस करनी है। तो पहली हमारे पास है एनोरेक्सा नर्वोसा। ये टर्म ऐसे लोगों के लिए यूज़ की जाती है जिनको लॉस ऑफ एपिटाइट का जो हर वक्त डर लगा रहता है कि ये इस वजह से खाना नहीं खाते कि कहीं हम मोटे ना हो जाएं, कहीं हम ओबीज़ ना हो जाएं, तो ये लोग खाना खाते ही नहीं हैं। ये ज़्यादातर ह्यूमन फीमेल्स में होता है जो कि एज ट्वेल्व से ट्वेंटी वन की होती हैं, इनको ये डर लगा रहता है। सो इनका वेट तो बहुत ही ज़्यादा डैमेज हद तक जो है ना डाउन हो जाता है। इनको साइकेट्रिस्ट ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है कि ताकि उनको रिलैक्सेशन मिले और बैलेंस्ड वे में ये अपनी डाइट शुरू करें। इस इलनेस से जो ये गर्ल्स होती हैं ये ज़्यादातर जो है प्यूबर्टी के बाद ही, यानी up to fourteen to fifteen years के बाद ही, at the age of fifteen to fourteen इनको ये स्टार्ट हो जाता है। इस इलनेस में लॉस ऑफ एपेटाइट होती है और ये गर्ल्स ज़्यादा बॉडी का साइज़ भी इनका नहीं होता, यानी इनकी अपनी बॉडी बहुत डैमेज हो रही होती है, तो ये बहुत ही वीक सी और बहुत ही दुबली पतली सी होती हैं और इनका डेंजरस हद तक जो है ना ये जो वेट होता है वो ड्रॉप हो चुका होता है। और ये गर्ल्स इमेच्योर होती हैं, तभी ऐसे जो है ना इनको फिर आगे बाकी प्यूबर्टी की जो चेंजेस आते हैं या सेक्सुअलिटी की जो चेंजेस होते हैं, यानी जो बॉडी में चेंजेस आते हैं जैसे बॉडी मेच्योर हो रही होती है, उनमें भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। सो ये डिजीज़ की कंडीशन में चली जाती हैं। तो लॉस ऑफ फेमिनाइन कैरेक्टरिस्टिक्स यानी ये प्रॉपरली ग्रो नहीं कर पाती हैं, तो इससे बिल्कुल ये चाइल्ड लाइक लगती हैं। इनको लगता है कि शायद ये सेफ़ कंडीशन है, लेकिन ऐसा नहीं होता, ये बहुत ही पैथेटिक या डिजीज़ कंडीशन होती है। सो साइकेट्रिस्ट थेरेपी जो है इन गर्ल्स में ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनको प्रॉपर जो है इंट्रामस्कुलर या इंट्रावेनस तरीके से जो है ना फिर जो है फूड की इंटेक की जाती है, यानी न्यूट्रिएंट्स दिए जाते हैं उनको। जैसे आपने सुना होगा कि ग्लूकोज़ की बोतल वगैरह लगाई जाती है तो बेटर हो जाती हैं ये, तो इस किस्म की चीज़ें की जाती हैं, ठीक है। और ये रिकवरी बहुत स्लो होती है, टू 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 दो से चार साल तक भी लग सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली ये एक साइकेट्रिस्ट ट्रीटमेंट होता है, लोगों को यहाँ पे काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स होती हैं, तो इस वजह से जो है ना ये कंडीशन फेस की जाती है।
इसके साथ ही अगर हम बात करते हैं सेकंड कंडीशन बुलिमिया नर्वोसा की, ये भी एक न्यूरोटिक डिसऑर्डर होता है। ये थोड़ी सी ओल्ड स्लाइटली जो बड़े बच्चे होती हैं उनके अंदर होती है। और सो ये जो क्या होता है कि ये बच्चियाँ जो है ना, ये बहुत ज़्यादा फ्राइड फूड और केक्स और पेस्ट्रीज़ वगैरह खाती रहती हैं, बहुत ज़्यादा खाती हैं, यानी वोरेशियस ईटिंग का मतलब है बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग करती हैं चीज़ों की। और फिर इनको जब ये डर पड़ जाता है कि इससे तो हमारी हेल्थ डैमेज हो सकती है या हमें कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है या कोई डिज़ीज़ हो सकता है, तो फिर ये खुद ही वॉमिटिंग कर देती हैं उसको। या फिर बहुत ज़्यादा फास्टिंग करती हैं, यानी खाना नहीं खाती है, परगेटिव्स इसी को कहते हैं कि खाना ना खाना, ठीक है। सो फ्रीक्वेंट वॉमिटिंग इनके अंदर हो जाती है और फिज़िकल इफ़ेक्ट्स आना शुरू हो जाते हैं जो कि बॉडी को डैमेज कर सकते हैं, लाइक सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स इम्बैलेंस आ सकता है, यानी ब्लड के अंदर जो हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स होती हैं, उनमें डैमेज आ सकता है। या ट्रीटमेंट इसका यही होता है कि इनको बाकायदा से न्यूट्रिशन प्रोवाइड किया जाए, हॉस्पिटल में स्ट्रिक्ट सुपरविजन में रखा जाए और इनको रिलैक्स रखा जाए कि ज़्यादा खाना नहीं खा रहे बल्कि एक बैलेंस डाइट में खाना खा रहे हैं जो कि इनकी हेल्थ के लिए ऑब्वियसली ज़रूरी है। खाना खाएंगे तो तभी प्रॉपर जो है डेवलपमेंट हो सकती है, बॉडी ग्रोथ कर सकती है या आप अपनी एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकते हैं। That was about today's lecture and also the associated questions regarding these topics. I hope कि आपको ये लेक्चर समझ आ गए होंगे। इन केस के अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, आप दोबारा से ये लेक्चर कंप्लीट सुन सकते हैं और क्वेश्चन नोट कर सकते हैं। Till the next lecture, take care. Wish you all the very best regarding the annual examination.